आज जिस multibagger penny stock के बारे में बात करने वाले हैं उसका नाम है Vikas life care limited. NSE code है विकास लाइफ, बीएसई कोड है five four two six double five. Vikas life care मेरे हर एक वीडियो में आपको मिल जाएगा। इसका रिकमेंडेशन मैं तब से दे रहा हूं जब ये एक साल पहले दो रुपये से भी कम प्राइस पे ट्रेड कर रहा था। आज इसका प्राइस छः रुपया है, यानी कि वहाँ से भी तीन गुना रिटर्न दे चुका है। परंतु ये इसका अभी स्टार्टिंग रिटर्न है। आने वाले टाइम में ये आपको मल्टी फोल्ड रिटर्न देगा। मल्टी बैगर तो बन ही चुका है। रूस यूक्रेन वार के दरमियान इसके प्रोडक्ट का डिमांड काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका है, जिसका असर आपको आने वाले क्वार्टर में साफ तौर पे दिखाई देगा। अकॉर्डिंग टू न्यूज़ 18 इस multibagger penny stock का शॉर्ट टर्म टारगेट भी बारह रुपया से एबव है। स्टॉक फिलहाल छः रुपये पे ट्रेड कर रहा है। फिफ्टी टू वीक हाई आठ रुपया पंद्रह पैसा है। स्टॉक में का पीई रेशियो फिफ्टी टू पॉइंट फाइव का है। बुक वैल्यू से एबव ट्रेड कर रहा है फिलहाल स्टॉक। और अर्निंग पर शेयर यानी कि ईपीएस zero point zero three positive है। स्टॉक का पीई रेशियो इस सेक्टर की कंपनियों के पीई रेशियो से कोई खास ज़्यादा नहीं है। कंपनी पे कर्ज भी काफ़ी कम है 0.23, इसे भी और कम करने पे कंपनी फोकस कर रही है। कंपनी में एफआईआई की भी होल्डिंग है। प्रॉफिट में ज़बरदस्त ग्रोथ है जो कि सात हज़ार छः सौ अड़तीस परसेंट का है। सेल्स में भी एक सौ इक्यानवे परसेंट का ग्रोथ रहा है। विकास मल्टी कॉरपोरेशन लिमिटेड यानी कि विकास लाइफ केयर एक केमिकल सेक्टर की कंपनी है जो पॉलीमर व पॉलीमर रिलेटेड प्रोडक्ट्स में ट्रेडिंग करती है। विकास लाइफ केयर की चार्ट की बात करें तो यहाँ पे आपको वॉल्यूम इंडिकेटर और टेक्निकल इंडिकेटर पे काफ़ी स्ट्रॉन्ग मालूम चल रहा है। कंटिन्यू इसमें आपको वॉल्यूम और प्राइस इंक्रीज होता हुआ दिखाई दे रहा है, जो कि एक पॉजिटिव सिंबल है इसमें और ज़्यादा उछाल आने का। इसके साथ ही स्टॉक अपने 50 दिन के डेली मूविंग एवरेज व 200 दिन के डेली मूविंग एवरेज के ऊपर ट्रेड कर रहा है। अब यहाँ पे आपको क्वार्टरली बेसिस पे देखें तो पीई रेशियो व ईपीएस में लगातार कुछ क्वार्टरों से इम्प्रूवमेंट दिख रही है। सेल्स व मार्जिन में भी आप पिछले तीन क्वार्टरों से लगातार इम्प्रूवमेंट देख रहे हैं, जो कि प्रीवियस सभी क्वार्टरों से हैवी रहा है लास्ट में। इन्हीं सब इम्प्रूवमेंट के कारण कंपनी को आने वाला क्वार्टर अच्छा रहने का उम्मीद है। कंपनी अपने डेप्ट को कम करने पे लगातार फोकस कर रही है, जो कि काफ़ी पॉजिटिव न्यूज़ है। साथ ही इसमें आपको कुछ निगेटिव पॉइंट भी है जिसे आप देख सकते हैं। कंपनी फ़िलहाल अपने बुक वैल्यू से पाँच गुना ऊपर ट्रेड कर रहा है। पिछले पाँच सालों में कंपनी का सेल्स ग्रोथ निगेटिव रहा है। हालांकि पिछले तीन सालों में कंपनी ने ज़बरदस्त सेल्स में ग्रोथ दिखाया है। प्रमोटर होल्डिंग बहुत कम है।
विकास लाइफ केयर लिमिटेड एक पेनी स्टॉक है जिसका कंपटीटर से यदि तुलना करें तो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग व आकर्षक वैल्यूएशन पे अभी मिल रहा है। आप खुद देख सकते हैं। कंपनी का क्वार्टरली रिजल्ट भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग रहा है। मार्च 2021 क्वार्टर को सिर्फ निकाल दें तो लगातार आठ क्वार्टरों से कंपनी के रिजल्ट में ग्रोथ देखा जा रहा है। जून 2021 के क्वार्टर से दिसंबर 2021 के क्वार्टर में प्रॉफिट का ज़बरदस्त जंप है, जिसका असर आपको मार्च 2022 के ईयरली बेसिस के रिजल्ट में साफ तौर पे देखा जा सकता है।
तो ओवरऑल देखा जाए तो कंपनी का फ्यूचर काफ़ी ब्राइट है, स्ट्रॉन्ग फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग दिख रहा है और क्वार्टर द क्वार्टर कंपनी का इम्प्रूवमेंट इसके प्राइस में काफ़ी ज़्यादा बाढ़ ला सकता है। तो लॉन्ग टर्म के लिहाज से स्टॉक काफ़ी बढ़िया है, मल्टी बैगर टाइप का स्टॉक है, इसलिए वॉच कर सकते हैं। बाई करने के लिए अपने लेवल से इंक्वायरी कर लें।